इसन्य आंप इश्य है नमस्ट एर मैं जोट्षना स्वागत करती हूं कि आप सभी गा दोस्तों सब्सक्राइब अपने चैनल बिंदास प्लांटिंग में दोस्तों आज मैं फिर सरह है हूं आपके लिए खुबसूरत खुबसूरत सक्प्लियाब दोस्तों यह वीडियो उसी वीडियो का second part है दोस्तों जिसमें मैंने आपको बताया है कि permanent succulent plant आप अपने garden में किस तरह बचा के रख सकते हैं और सालो साल चलने वाला plant है तो अभी तक आपने हमारा part 1 नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए हमें उमीद है आपके लिए काफी useful वो वीडियो होगी तो चल साल चलने वाला है तो वीडियो को लाश तक देखें जिस तरह हमारे और plant seasonal plant होते हैं जैसे winter का हो गया या फिर summer का हो गया जो एक सीजन ही चलते हैं और फिर वो मर जाते हैं तो हम लोग ऐसा सोचके ही ले आते हैं कि यह एक सीजन चलने वाला है वो 50-60 रुपए 20-10 चाते हैं इक चिजन के बाद लेकिन उसको बचा के अप कैसे रख सकते हैं उसके बारे में भी मैंश ऐबतिब टिप्स शेर करूंगी वीडियो के लाश succulent plant आपके साथ Permanent रहने वाला है, सालों साल आपके साथ चलने माला है, लेकिन वीडियो चूरू करने से पहले, आप सबसे request है friends, कि यदि हमारे वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज हमारे channel को subscribe करें, और जो bell वाले button होती है friends, उसको जरूर प्रेस करें ताकि आने मला वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिल सकें तो चलिए देखते हैं प्लांट नंबर 21 कौन सा है नेक्स प्लांट है दोस्तों हमारा जेट प्लांट का जो कि बहुत ब्यूटिफुल ग्रो करता है यदि आप एक छोटा सा मैंने बना रखे हैं इस तरह आपको लगा देना है बड़े आराम से यह चलता है नेक्स प्लांट है दोस्तों है सेनेसियो का जो बहुत खुबसूरत लगता है और इसको मैंने देखिए एक छोटे से इस तरह फूट कांटेनर में लगाया है और कितना यह बड़ा हो चुका है एकदम से बनसाइ ट्री बन गया है और मैं जल्दी इसको सिफ्ट करूँगी आप भी इस तरह बड़ा हो या चोटा हो किसी कंटेनर में इसको लगा सकते हैं और यह बाई कटिंग बहुत सुन्दर चलता है यह ग्रीन कलर का है और दूसरा इधर देखिए सेनेसियो को प् अचयula प्लांट है ृis के ही मैंने कटिंग कर के मैंने कटिंग लगा यह एक है और एक टीज़ा एधर है और फिर इधर भी मैंने लगा रखा है to be a reacting से अब बड़े आराम से ज़िवर कर सकते है और एक से कई प्लांट आप बना सकते हैं और यह भी काफी हार्टी प्लांट है दोस्तो एक बार अपने गार्डिन में लगा लेते हैं तो ये सालो आपके साह थे हैं ये साल रहेगा ही येक संक्रम नेस बना सब सुछ गयां है ये कैरिक तुली में दे detached init निखर के आता है जैसा कि आप देख पा रहे हैं और अधर डे आपको घृण दिखेगा इसका एक और वरायटी भी होता है फिर्ण से फिल्स हमारा निश्प्लांस है दोस्तों वेरिकेटेलिगर्ड प्लान्ट जो बहुत बुछीफूल लगता है जैसा कि आप देख पा रहे ह जो काफी अच्छे उपर money plant की तरह चड़के भी बढ़ता है और नीचे trailing करके भी आपका बढ़ता है आप normal hanging basket में भी लगा सकते हैं और इस तरह money plant की तरह इस तरह आप उपर भी चड़ा के moss grass में लगा सकते हैं जो बहुत खुबसूरत लगता है तो इसकी भी आपको कुछनी करना है छोटी सी cutting आपको ले लेनी है और आपको लगा देना है बड़े अराम से ये grow हो जाएगा इस तरह आपको cutting ले लेना है और हर एक knot से जिस तरह money plant होता है दोस्तों इस तरह इसका root grow हो जाएगा और आपना simply किसी भी गंबले में आप insert कर द लगा लेते हैं तो by cutting आप बहुत सारा plant इसके बना लेते हैं और आपके साथ-साथ ये चलता रहता है और बहुत कम केर मांगता है दोस्तों एक बर अप लगाल लीजिए और बस भूल जाएगा और यह डिखे फ्रेंट्स इह मेरा next plant है लेपर लेली का जो बहुत खुबसू नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों फिपरोमिया क्यूपीड का जो बहुत खुबसूरत लगता है हैंगिंग बास्केट में आप इसको लगा सकते हैं और यह भी बाई कटिंग से बहुत अच्छे से ग्रो कर जाता है यह देखे इसकी भी मैंने कटिंग लगाई है फ्रेंस बहु निकलेगा नेक्स्ट हमारा प्लांट है दोस्तों पेपरोमिया का जिसको बेभी रबर प्लांट के नाम से भी जानते हैं यह भी बाई कटिंग से बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है इसको भी मैंने कटिंग से लगाया है जैसा कि आप देख पा रहे हैं एक छोटा सा कटि ही लगाया है जैसा कि आप देख पा रहे हैं चोटे-चोटे कटिंग से चल जाता है यह बाई लीफ भी ग्रो हो जाता है नेक्स प्लांट है दोस्तों हमारा यह गोल्डेन सीडम का जो बहुत ही ब्यूटिफुल ग्रो करता है बहुत कम समय में आपके पूरा भर लेता है इसक चोटा सा कटिंग डाला था और देखिए कितना पूरे पूर्ट को कवर कर लिया है इस तरह यह देखिए पूरा ऐसे ट्रेल होता है लंबाय लटकता है फ्रेंस नेक्स्ट हमारा ब्यूटिफुल सकुलन प्लांट है क्रिस्मस का जो एक बार आप अपने गार्डन में लगा और यह प्लांट बहुत हाड़ी होता है और आपके साथ गार्डन में सालो साल चलने वाला होता है जैसका मैंने पहले ही बताया नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों इस तरह हम देख रहे हैं यह रिपर चारली का है और यह बहुत सुंदर इस तरह लटक के हैंगिंग बासकेट में लगता है और इसकी भी मैंने छोटी सी कटिंग डाल दी थी अपने बास्केट में इस तरह गमले में और देखिए कितना अच्छा से ग्रो हो गया है और इसको ज्यादा आपको खुश नहीं करना है इस तरह चोटा सा कटिंग ले ले लेना है आपको जैसा कि मैं लेके हुआ हुआ है जो इस तरह दिखे रोज की तरह लगता है और यह तुल बश्क टरपके रहता है तरह कि रहता है श्लम में लता चलनेमाला साल्साल हुए बहुत हाडी बहुत ब्यूटिफुल सक्लोन प्लांट है और बहुत आराम से इजी वे में बाई कटिंग ग्रो हो जाता है यह सिंगल लीप से भी ग्रो हो जाता है लेकिन उसमें टाइम लगता है और ऐसे यह ट्रेल करता हुआ बहुत ही खुबसूरत लगता है दोस्तों मैंने छोटा सा कलर का है और ज्यादा तेज धूप लगने से इस तरह देखिए इसका कलर चेंज हो जाता है थोड़ा रेडिश हो जाता है और ऐसे जब छाय में रहता है तो ग्रीन रहता है नेक्स प्लांट है दोस्तों यह हमारा वन्रिंग जीव का जो बहुत खुबसूरत आपके साथ सा हुद लगते हैं नेक्स हमारा ब्यूटिकूल साखुलेंट लांट है दोस्तों यह बहुत ही खुबसूरत लगता है इसका एज दिरे-जैसे ही तेज होती है यह थोड़ा-थोड़ा रेडिश होना शुरू हो जाता है और यह बहुत सालों तक आपके साथ चलने वाला प्ला गेट किया है और कितना अच्छा से यह निखल के आया है इसका बेबी एक आपको निकाल के दिखा दे रही हूं ऐसे मैं छेड़ चाड़ा भी नहीं करूंगी कि यह थोड़े बड़े हो जाएंगे तभी आपका यह प्लांट चल पाएंगे वरना बीच में डैमेज होने का चा चार प्लांट आया है और इसको मैं अभी कुछ छेड़ चाड़ नहीं करूंगी इसी में डाल दे रही हूं इस तरह आप सिंगल लीप से भी और लेचेवरिया को लगा सकते हैं और बहुत खुबसूरत इसका प्लांट होता है यह दिखे इस तरह कटिंग से भी मैंने लगा पते रहा है उसरा कटिंग आरे फिर हमारी तरह कर लोग लेत डए दो करके दोके हां मी आपके गारडन से अहीं जाएगा तो आपिया क्यास तुछ लेक्पकर रहे बना रहेगा आज के लिए इतनी जनकारी थी दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नहीं जनकारी के साथ हमें उमीद है कि आप हमारी छोटी सी जनकारी आपके लिए काफी यूसफुल होगी तो आप इस तरह सब्सक्राइब लगाईए जो परमानेंट है और अर सब्सक्राइब को खुबसूरत बना सके तो चलिए फिर मिलते हैं नमस्कार